Hello everyone, welcome to our YouTube channel keep it simple. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आज के trade शुरू होने से पहले की कुछ इंपॉर्टेंट बातें, आज यानी कि थर्ड September. चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगर हम स्टार्ट करें कल की समरी से, तो परसों की करेक्शन के बाद कल मार्केट ने फिर से रीबाउंड किया और ऑल टाइम हाई पे क्लोज हुई। 17,200 के लेवल को भी पार किया मार्केट ने पहली बार। और अगर हम सेक्टर की बात करें तो सारे सेक्टर ही कल गेन दिखा रहे थे, एक्सेप्ट ऑटो और पीएसयू बैंक को अगर छोड़ दिया जाए तो। निफ्टी 50 फाइनली 17,234 पे बंद हुआ, जो कि एक सौ अट्ठावन पॉइंट बढ़ा था। और निफ्टी बैंक की बात करें तो ये दो सौ सत्तावन पॉइंट्स बढ़ के छत्तीस आठ सौ इकतीस के लेवल पे बंद हुआ। मिड कैप और स्मॉल कैप में भी एक परसेंट का गेन देखा गया। और अगर हम आज की बात करें तो टेक्निकल एनालिस्ट का मानना है कि भाई ये अपसाइड एक दो दिन और एक दो सेशन और जारी रह सकती है और उसके बाद हो सकता है कि कुछ कंसोलिडेशन हो या माइनर प्रॉफिट बुकिंग हो। और जो इम्पोर्टेंट लेवल है वो ऊपर की तरफ 17,500 है और इमीडिएट सपोर्ट जो है वो 17,150 के लेवल पे है। अगर हम Key Support पिवट चार्ट्स पे बात करें तो 17,114 और 16,994 है और वहीं रेजिस्टेंस 17,300 और 17,366 है। और निफ्टी बैंक की बात करें तो इसके लिए Key Support लेवल है छत्तीस पाँच सौ अड़सठ और छत्तीस तीन सौ पाँच और वहीं रेजिस्टेंस छत्तीस नौ सौ पचानवे और सैंतीस एक सौ उनसठ है। Call Put Data की बात करें तो कॉल का सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट सत्रह पाँच सौ, सत्रह हजार और सोलह हजार पाँच सौ के लेवल पे है। पुट का डेटा, सॉरी पुट का ओपन इंटरेस्ट सोलह पाँच सौ, सत्रह हजार और सोलह हजार सात सौ के लेवल पे है। पूरा डेटा आप ब्लू और पर्पल चार्ट में देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर हम stock with high delivery percentage की बात करें कल, तो छह स्टॉक ऐसे रहे जिसमें सत्तर परसेंट से भी ज़्यादा की डिलीवरी देखी गई और इसमें इप्का लैब में 91.63% डिलीवरी देखी गई। इसके अलावा टाटा कंज्यूमर और पावर, पावर ग्रिड में भी पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा और आईसीआईसीआई प्रू लाइफ, एस्ट्रल और एचसीएल टेक्नोलॉजी में सत्तर परसेंट से ज़्यादा की डिलीवरी देखी गई। और अगर आज की बात करें, आज के इम्पोर्टेंट इवेंट्स में अगर देखें तो Foreign exchange reserve का डेटा गवर्नमेंट पब्लिश करेगी, जो कि वीक एंडिंग 27 अगस्त होगा। और उसके बाद मार्केट सर्विसेज यानी कि यूरोप में composite PMI data, services and composite PMI data आएगा। और आज जो दो IPO खुले हुए हैं, Ami Organics and Vijaya diagnostics वो आज बंद हो जाएंगे। Ami को काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, तो आप देखिए अगर आपने उसमें अभी नहीं लगाया है और लगाना चाहते हैं तो। बल्क डील्स की बात करें तो कल कावेरी सीड और मैकडावल में बल्क डील्स देखी गई। और आज के जो इम्पोर्टेंट Stocks in news हैं वो हैं जम्मू एंड कश्मीर बैंक, क्योंकि बैंक ने अप्रूव की है कि वो इक्विटी से 1000 करोड़ और नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर से भी 1000 करोड़ मार्केट से उठाएंगे। Rossari बायोटेक की बात करें तो इन्होंने अपना जो एक्विजिशन कर रहे थे ट्राई स्टार इंटरमीडिएटरी इंटरमीडिएटरीज में, वो इन्होंने उसकी जो फर्स्ट ट्रांच है वो कंप्लीट कर लिया है। इनका 76% एक्विजिशन करने का प्लान है। और GOCL कॉर्पोरेशन की बात करें तो इन्होंने एक्विजिशन कंप्लीट कर लिया है APDLE estate from Hinduja realty venture से। IRB Infrastructure के लिए अच्छी news है कि वो उनको माना जा रहा है कि जो तमिलनाडु में Thatchur six laning highway hybrid annuity project आ रहा है तो उसके लिए वो प्रेफर्ड बिडर हैं। Salzer इलेक्ट्रॉनिक्स की अगर बात करें तो इन्होंने एक जॉइंट वेंचर सेटअप किया है Salzer एमार्च इलेक्ट्रोमोबी mobility to make electric conversion kits for auto rickshaw, cars and buses. और ये novel electric driven utility vehicle और अदर एलाइड एक्टिविटी को भी मैन्युफैक्चर करने वाले हैं। और Wockhardt की बात करें तो इनकी जो प्रमोटर एंटिटी है थेमिस्टो ट्रस्टी कंपनी, उन्होंने बारह लाख चालीस हजार शेयर प्लेज किए हैं और ये प्लेजिंग बढ़ के 28.4 हो गई है, जो कि थोड़ी सी एक नेगेटिव news हो सकती है इस कंपनी के लिए। FI और DII का Data अगर देखें तो दोनों ने ही कल बाइंग करी। फॉरेन इंस्टीट्यूट्स ने थोड़ी अपनी बाइंग को कम किया 349 करोड़ और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूट्स ने 382 करोड़ की बाइंग करी, जो कि लगातार दो दिन से बेच रहे थे। Stocks in ban की बात करें तो सिर्फ एक ही स्टॉक आज बैन में है, इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस। और अगर हम आगे बढ़ें और ग्लोबल इंडेक्स को देखें तो काइंड ऑफ ए फ्लैट ही देखा जा रहा है। हालांकि हमारी जब मार्केट क्लोज हुई उसके बाद यूएस मार्केट में नैस्डैक और इवन डो जोन्स और यूरोपियन मार्केट भी थोड़े ग्रीन में ही बंद हुई, फ्लैट टू ग्रीन। और जो अभी मार्केट खुली हुई हैं उसमें भी फ्लैट, जैसे SGX Nifty जब मैंने स्क्रीनशॉट लिया तो बिल्कुल ही फ्लैट था। जापान 0.38 की बढ़ोतरी दिखा रहा था, बट इसके अलावा जो भी मार्केट खुली हुई हैं या तो फ्लैट हैं या हल्के से ग्रीन में हैं। तो उम्मीद है इनको देख के ऐसा लग रहा है कि थोड़ी मार्केट की सुस्त शुरुआत हो सकती है आज। तो ये एक छोटा सा वीडियो था आज के इम्पोर्टेंट इवेंट्स के लिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.